दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल golden pathshala में। दोस्तों इस वीडियो में राष्ट्रीय आयु एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए social science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हल करेंगे। प्यारे बच्चों, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है। आपने कितनी तैयारी की है ये आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी हो जाएगी। यदि आपने इस वीडियो से 30 में से 25 प्रश्न हल कर लिए गए तो ये मान के चलिए आपकी तैयारी अच्छी है। अगर आप 15 या 20 क्वेश्चन हल करते हैं तो आपको और तैयारी करने की आवश्यकता है। तो आइए पूरा वीडियो देखिए और अच्छे से क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है उसको आप अपनी कॉपी पर नोट करते हुए चलिएगा। आइए देखते हैं पहला प्रश्न बच्चों है, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? इसका सही जवाब क्या है आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करेंगे। ऑप्शन है आपके पास मोती महल, हीरा महल, पंच महल या फिर रंग महल। तो इसका बच्चों सही आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन, पंचमहल का निर्माण करवाया था सम्राट अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। इसके अलावा बुलंद दरवाज़ा का भी निर्माण फतेहपुर सीकरी में ही करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर दो है, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, रामगुप्त। तो सही आंसर बच्चों इसका हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय ने कुतुब मीनार के परिसर में ही लौह स्तंभ का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? ब्रह्म समाज, आर्य समाज, प्रार्थना समाज या फिर वैदिक समाज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने की थी। और ब्रह्म समाज की स्थापना की बात करेंगे तो ये राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तो इनको आप ध्यान रखेंगे, एक प्रश्न आपको यहाँ से जरूर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया था? अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर। तो इसका जो सही आंसर है अकबर ने इबादत खाने का निर्माण करवाया था और ये भी फतेहपुर सीकरी में ही निर्माण करवाया गया था। फाइव नंबर क्वेश्चन है, लाख बख्श किसे कहा जाता है? अकबर, बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक या फिर इल्तुतमिश। तो लाख बख्श बच्चों कहते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक को, क्योंकि कहा जाता है कि ये लाखों का दान करने वाला था, इसे इसको लाख बख्श कहा जाता है। और इसकी जो है मृत्यु चौगान खेलते हुए घोड़े से गिरने के कारण हुई थी। अकबर की बात करें तो ये हुमायूं का पुत्र था। बलबन ने जो है इससे संबंधित एक फैक्ट याद रखिएगा, बलबन ने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी और इन्होंने जो है सिजदा और पाबोस, सिजदा और पाबोस दो जो है नियमों को लागू किया था। इल्तुतमिश ये गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है और इन्होंने कुतुब मीनार को पूरा करवाया था और चालीसा नामक जो है संगठन का निर्माण भी इल्तुतमिश ने करवाया था। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, इनके संबंधित फैक्ट हैं। प्रश्न संख्या छः है, श्रीरंगपट्टनम की संधि कब हुई थी? तो श्रीरंगपट्टनम की संधि बच्चों सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। बी ऑप्शन है आपका सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी, सी ऑप्शन है सत्रह सौ चौरासी में और डी ऑप्शन है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि बच्चों सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। अंग्रेजों और मैसूर के शासक टीपू सुल्तान के मध्य श्रीरंगपट्टनम की संधि की गई थी। सत्रह सौ पैंसठ ये बच्चों डेट आपको याद रखना है। इस संधि इसमें जो है इलाहाबाद की संधि हुई थी। सत्रह सौ पैंसठ में कौन सी संधि हुई थी? इलाहाबाद की संधि हुई थी। सत्रह सौ चौरासी ये आप ध्यान रखेंगे, सत्रह सौ चौरासी में आपका पिट्स इंडिया एक्ट आया था और सत्रह सौ तिहत्तर में आपका रेगुलेटिंग एक्ट आया था। तो इन सभी डेट्स को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सात नंबर है, सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो गुरु गोविंद सिंह जो थे ये सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे और ये दसवें गुरु थे। ध्यान रखिएगा, दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह और लास्ट गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आठ नंबर है, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? तो कुचिपुड़ी जो नृत्य है बच्चों आपका आंध्र प्रदेश से संबंधित है। आंध्र प्रदेश का एक लोक नृत्य है। राजस्थान में आप ध्यान रखेंगे आपका घूमर होता है और कर्नाटक पंजाब में भांगड़ा आपका होता है, तो ये ध्यान रखेंगे। कर्नाटक में आपका यक्षगान होता है, कर्नाटक में आपका यक्षगान होता है, पंजाब में भांगड़ा होता है, राजस्थान में आपका कौन सा होता है तो घूमर होता है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में आप सभी को पता कुचिपुड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपका नाइन नंबर है, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? तो इसका सही जवाब क्या है? शैव संप्रदाय, महायान संप्रदाय, हीनयान संप्रदाय या फिर इनमें से कोई नहीं। सही जवाब बच्चों है महायान संप्रदाय। ये बौद्ध धर्म की एक शाखा थी और इसके द्वारा ही गांधार शैली का सूत्रपात किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दस नंबर बच्चों दिया गया है, ताजमहल की डिजाइन करने वाला वास्तुकार कौन था? तो दस नंबर के लिए ऑप्शन है बच्चों इस्माइल, उस्ताद ईसा, मोहम्मद हुसैन, शाह अब्बास। सही आंसर बच्चों है उस्ताद ईसा ये थे जिन्होंने ताजमहल की डिजाइन की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्यारह नंबर, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत आया था? तो प्रथम चीनी यात्री भारत किसके शासनकाल में आया था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन या चंद्रगुप्त द्वितीय। तो सही आंसर बच्चों हो जाएगा आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाहियान सबसे पहले भारत आया था। और इसके अलावा हर्षवर्धन के शासनकाल में बच्चों ह्वेन सांग भारत आया था। तो दोनों चीज़ों को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बारह नंबर, हड़प्पा नगर किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी, ब्यास, सतलज या फिर रावी। तो हड़प्पा नगर जो बच्चों है ये रावी नदी के तट पर स्थित है। डी आंसर आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया था, बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य या घनानंद। तो राइट आंसर बच्चों इसमें आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास करके शरीर को त्याग किया था। चौदह नंबर क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में किसके मध्य लड़ा गया था? मोहम्मद गौरी और भीम, गलत जवाब। और मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान, मोहम्मद गौरी और जयसिंह, मोहम्मद गौरी और अजयपाल। सही आंसर बच्चों है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य में ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा गया था और द्वितीय युद्ध भी इन्हीं के मध्य लड़ा गया था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया गया था। तो किस शासक को मुगल साम्राज्य से पृथक करके स्वतंत्र किया गया था? तो मुर्शिद कुली खान, सादत खान या सरफराज खान या फिर सिराजुद्दौला। सही आंसर है Murshid Quli Khan. First option is the right answer. सोलह नंबर क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना था? ऑप्शन है आपके पास अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ तिरसठ या फिर अठारह सौ पैंसठ। सही आंसर बच्चों है अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह कानून पास किया गया था। इसके बाद है सत्रह नंबर क्वेश्चन, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई थी? अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ अट्ठावन या फिर सत्रह सौ निन्यानवे। तो सही आंसर है अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के बाद जो है अंग्रेजों ने फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, वैदिक काल की मूल इकाई क्या थी? तो सबसे छोटी इकाई या मूल इकाई की बात करेगा तो आपको कौन सा ऑप्शन लगाना है, जन, विष, संघ या परिवार। तो सही जवाब आपका हो जाएगा वैदिक काल की जो मूल इकाई थी वैदिक समाज की वो थी परिवार। डी आंसर आपका सही जवाब हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, रामचरितमानस की भाषा है। तो रामचरितमानस की भाषा कौन सी है? संस्कृत, प्राकृत, अवधी या फिर हिंदी। तो अवधी भाषा में रामचरितमानस लिखा गया है। अगर रामायण की बात करेगा तो रामायण लिखा गया है बच्चों संस्कृत भाषा में और रामचरितमानस की रचना अवधी भाषा में की गई है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? ऑप्शन आपके पास है बैरम खान और हेमू, अकबर और मिर्जा हकीम, अकबर और बैरम खां या फिर अकबर और राणा प्रताप। तो राइट आंसर बच्चों आपका हो जाएगा पानीपत की जो दूसरी लड़ाई हुई थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी और ये बैरम खान और हेमू के मध्य हुई थी। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं इक्कीस नंबर, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? अफगानिस्तान, इराक, पर्सिया, तुर्की। तो मोहम्मद गौरी जो था बच्चों अफगानिस्तान का शासक था। अफगानिस्तान की एक छोटी सी रियासत थी गौर, उसका शासक था, ध्यान रखिएगा। और महमूद गजनवी जो था वो गजनी का शासक था। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर है, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच युद्ध कब हुआ था? तो इसको आप ध्यान रखेंगे, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में ये पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ में। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। 1526 में आपका पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, 1556 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था और 1761 में आपका पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। और 1565 जो आपका सन दिया गया है इसमें आपका तालीकोटा का युद्ध हुआ था। ध्यान रखिएगा, प्रश्न आपसे पूछ सकता है तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था, तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपका दिया गया है तेईस नंबर, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? बाबर, खिलजी, तुगलक या फिर चंगेज खान। सही आंसर बच्चों खिलजी वंश के शासकों ने सबसे पहले इसको जीता था। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए थे? चौबीस का ऑप्शन है बच्चों मद्रास, कलकत्ता, मुंबई या सूरत। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि सूरत में जो है जहांगीर के शासनकाल में सबसे पहले फैक्ट्रियाँ स्थापित की गई थी, कारखाने स्थापित किए गए थे अंग्रेजों के द्वारा। तो राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। ऑप्शन है आपके पास महमूद गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद बिन कासिम या महमूद गौरी। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बच्चों जो मोहम्मद बिन कासिम था, यहाँ पर मोहम्मद होना चाहिए, मोहम्मद बिन कासिम ये सात सौ बारह ईस्वी में पहला सफल आक्रमण इन्होंने किया था सिंध प्रांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, छब्बीस नंबर है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं गौतम, चाणक्य, विदुर या पतंजलि। तो योग दर्शन के प्रतिपादक बच्चों पतंजलि हैं, डी आंसर आपका सही जवाब हो जाएगा। सत्ताईस नंबर, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? मोहम्मद बिन कासिम, तैमूर लंग, कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद गजनवी। सही आंसर है सत्ताईस का डी आंसर, महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था और सोमनाथ मंदिर पर जो है एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया था और उसको नष्ट कर दिया था। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डी ऑप्शन। और इसके बाद है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? अब आप इसको बताइएगा कौन सा सबसे पुराना है, कुतुब मीनार, ताजमहल, अजंता की गुफाएं, लाल किला। तो सही आंसर बच्चों हो जाएगा अजंता की गुफाएं सबसे प्राचीन ये गुफाएं हैं। बाकी कुतुब मीनार, ताजमहल और लाल किला ये सभी आपके देखा जाए तो मध्यकाल में बनी हुई हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं उनतीस नंबर, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है जैनों का, हिंदुओं का, मुसलमानों का या फिर बौद्धों का। तो त्रिपिटक जो बच्चों है वो बौद्धों का धार्मिक ग्रंथ है। इसके अलावा हिंदुओं की बात करेंगे तो गीता, महाभारत ये आपके हिंदुओं के हो गए। मुसलमानों में कुरान शरीफ होता है और सिखों में आपका गुरु ग्रंथ साहिब होती है, अंग्रेज़ों में आपका बाइबल होती है, जैनियों में आगत ग्रंथ होते हैं। तो आप इनके धार्मिक ग्रंथों की भी याद रखेंगे। तीस नंबर क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है बच्चों, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? हुमायूं, अकबर, शाहजहां या फिर शेर शाह। इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा शाहजहां ने दिल्ली का लाल किला बनवाया था। तो ये बच्चों आपके थे तीस प्रश्न, इसमें से कितने आपके क्वेश्चन सही हुए हैं आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।